Hello Everyone, I hope you all are fine. Today I will teach you Maths. In Maths, our new topic is Descending Order. बच्चों, कल मैंने आपको Ascending Order करे था, आज मैं आपको Descending Order करा होगे. Ascending Order में हम करते हैं, छोटे से बड़ा. और Descending Order में हम करेंगे, बड़े से छोटा. ठीके बच्चों, तो अब मैंने आपके यहाँ 4 numbers दिये हैं. इस 4 numbers में आपको पता चल रहा होगा ना, कौन सा number सबसे बड़ा है, है ना? So, let's restart. 15, 20, 20, 25, 25, 30, 30. बच्चों इससे सबसे बड़ी विजिट कौन सी है? कौन सा number सबसे बड़ा है? 3, 0, 30. फिट, अब हमारे पस कितने number बच्चे हैं? 3 numbers बच्चे हैं. वन number तो नहीं आने किलिए ना? इस 3 numbers में से हमें जेखना है, कौन सा number बढ़ा है? 15, 20, and then 25. इसमें से सबसे बड़ा number कौन सा है? 2, 5, 25. Next, हमारे पस सब कितने number बच्चे हैं? 2 numbers हमारे पस सब बच्चे हैं. तो इस 2 numbers में से हमें देखना है, कौन सा number बढ़ा है? 1, 5, 15. इस 2, 0, 20. कौन सा बढ़ा होगा? 2, 0, 20. अब हमारे पस कौन सा बच्चे हैं? 1, 5, 15. तो इसे हम ऐसे इखनेंगे, 1, 5, 15. समझे हैं आना सबको? Next है, 1, 8, 18. 1, 12. 1, 2, 12. 1, 4, 14. 1, 3, 13. तो अब आपको इस 4 numbers में से देखना है, सच्चे बढ़ा कौन सा number है? 1, 8, 18. Next, अब हमारे पस 3 numbers में से देखना हैं? 1, 2, 12. 1, 4, 14. 1, 3, 13. कौन सा नमर में बढ़ा है? 1, 4, 14. Next is, 1, 2, 12. 1, 3, 13. इस 2 numbers में से देखने हैं? इन तो नमर से कौन सा बढ़ा हैं? 1, 3, 13. अब हमारे कौन सा नमर में में से देखने हैं? 1, 2, 12. बच्चों, आपको इसकी प्रैक्टिस अच्छा से करने हैं फट्वे, ओके? थैंक यू, have a nice day, bye-bye